बेटा साधु,
के है बाबू,
आज एक छोरी और आओगी देखने तना।
आज एक छोरी आओगी मने देखने खातर है,
हाँ बेटा, पहली बात तो अपनी बनी कौन थी।
वह रिजेक्ट हो गई थी बात अपनी, ईब अपनी तरफ ते कमी नहीं आने दे अपन, ठीक है?
हाँ ठीक से बेटा, मैं जाऊँ खेत में।
तू खेत में जाए इतना, ठीक है?
हाँ ठीक से मैं ली तो इतना।
मैं टेंशन क्यों ले रहा तू, आप संभाल रहे हैं ना, दिक्कत ना मानिए, तू जा धंधा संभाल तू।
हाँ करे डोबटी फिर करी कराई। ठीक है बेटा।
हाँ इब गया बाबू, दो घंटों की ले लूं मैं। मैडम आपका नाम क्या है और मेरे से काम क्या है आपको? Tell me first because I am busy man, very very busy man.
आपका नाम क्या है और क्या आप अभी तक कंवारे हैं?
आज एक छोरी और आओगी देखने तना।
मैडम एक मिनट रुको, मैं आता हूँ एक मिनट में। ले ओ जी मैडम जी, पानी पियो।
Thank you.
Thank you का के जिक्रा है, घर आया मेहमान की सेवा करना अपना फर्ज बना है जी।
अच्छा तो बताइए जी, क्या आपकी शादी हो चुकी है?
आपा हाँ मैडम, अभी तक बिल्कुल अनटच फ्रेश पीस, आपा हाँ कुआरे जमा।
अच्छा तो आप ये बताइए कि आप काम क्या करते हैं?
मैडम जी एक मिनट और वेट करो आप, मैं अभी आता हूँ, एक मिनट में आया।
ले जी चाय पियो आप।
Thank you.
इसमें thank you वाली के बात है जी, मेहमान की सेवा करना अपना फर्ज है जी। हाँ तो मैडम जी आप क्या पूछ रहे थे मेरे से?
मैं ये पूछ रही थी कि आप काम क्या करते हैं?
काम का तो मैडम ये है, सरकारी नौकरी तो अपना पसंद ही नहीं है, गुलामी करना अपना पसंद नहीं है जी, गुलामी नहीं कर सकते अपन किसी की। बाकी मैडम अपने काफी फैक्ट्री वैक्ट्री हैं और हजारों एकड़ जमीन पड़ी है अपना दौरे। मैडम बिजनेस की बात रही और आप तो गांव वाले दे के पीछे भूल जावा जी। अपने पास उधारी उधूरी का कोई खाता नहीं, नो खाता, ओनली पीता बस।
अच्छा, तो आपने शादी के बारे में क्या सोचा है?
अपना जी रिश्ते लाइन लगी रहे है, बतेरे आए अपन देखण भी, अपन सारे रिजेक्ट कर दी जी, कोई पसंद नहीं आई अपने। वैसे मैडम आपका क्या ख्याल है शादी के बारे में?
मेरी तो शादी हो चुकी है।
फिर ये बताओ मैडम आप करने क्या आए हो यहाँ पे?
जी देखिए, मैं यहाँ पे सर्वे करने आई हूँ कि शहर में कितने लड़के कंवारे हैं और कितने शादीशुदा हैं।
मैडम आप 1 मिनट और वेट करो, मैं अभी आता हूँ 1 मिनट में, ठीक है?
ये क्या है?
आपने पता है मेहमानों की सेवा करना हमारा फर्ज है।